नमस्कार, studywithswapnil चैनल में आपका स्वागत है। यह वीडियो लस लसांते आयुर्वेदिक कॉलेज लखनऊ के सौजन्य से प्राप्त हो रही है। अभी पिछले दो लेक्चर्स में हमने साइंस सब्जेक्ट में अम्ल और क्षार मतलब एसिड एंड बेस के बारे में अध्ययन किया। आज हम लोग एक नया topic which is called catalyst, इसके बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे। तो चलिए इसकी टॉपिक की शुरुआत की जाती है। तो सर आज का हमारा टॉपिक है उत्प्रेरक। उत्प्रेरक उसको हम लोग catalyst कहते हैं इंग्लिश में, ठीक। प्रभाव से ही मतलब शब्द से ही कुछ ऐसा दिख रहा है, प्रेरक करने वाला, यानी एक तरह से प्रोत्साहन करने वाला। रासायनिक अभिक्रिया के तहत इसको हम इस तरीके से परिभाषित कर सकते हैं कि उत्प्रेरक वह रासायनिक पदार्थ है जो रासायनिक पदार्थ है जो अभिक्रिया के वेग में परिवर्तन लाता है। अभिक्रिया के वेग में परिवर्तन लाएगा। खासकर जब हम लोग उत्प्रेरक का अध्ययन करते हैं तो वो ज़्यादातर पॉजिटिव इफेक्ट में बात करते हैं। तो उत्प्रेरक के वेग में परिवर्तन पॉजिटिव मतलब तेज़ी लाता है, यानी कोई भी अभिक्रिया है, मान लीजिए ए बी और इसका एसोसिएशन हो रहा है, कॉम्बिनेशन हो रहा है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, इसको कहते हैं संयोजी अभिक्रिया। इन दोनों के तहत क्या है, कॉम्बिनेशन हो कि ए और बी मॉलिक्यूल दोनों ही या एक एटम दोनों मिलके एक मॉलिक्यूल को क्रिएट कर रहे हैं। मान लीजिए अगर हमने कहा कि भाई इस, इस अभिक्रिया में ये पाँच मिनट लगता है, ठीक, सामान्यतः यह अभिक्रिया पाँच मिनट में हो रही है। आपने क्या किया, ठीक, एक उत्प्रेरक डाल दिया, कोई भी एज ए इंट्रोड्यूस कर दिया डी। ये उत्प्रेरक क्या कर रहा है, इसी अभिक्रिया को वह दो मिनट में करके दे दे रहा है। यानी इसके इंट्रोडक्शन से इसको जैसे ही हमने इंट्रोड्यूस किया इस रिएक्शन में, ये तुरंत ही क्या कर दिया, समय, यानी कहा जाए टाइम जो है उसको इसने रिड्यूस कर दिया, घटा दिया, जिसकी वजह से जो तेज़ी कहा ना भाई, जाहिर सी बात है समय कम में अगर कोई भी काम ज़्यादा होगा तो वो तेज़ी ही कहलाएगी, तो कम समय में ज़्यादा काम होता है। प्लस ये तो है, कहा जाता है कि रासायनिक पदार्थ में वेग परिवर्तन लाता है या क्रिया के दर को बढ़ा देता है, लेकिन एक बात ये भी हम कहें कि बिना यूज़ हुए, ये भी बात ध्यान रखिएगा कि अभिक्रिया में जो catalyst है उसका दूसरा नियम ये भी होना चाहिए कि बिना अपने आप को परिवर्तन किए हुए, अर्थात जब आप रासायनिक अभिक्रिया हो चुकी होगी तो यह क्या करेगा, फिर से अपने आप को पुनः उसी अवस्था में प्राप्त कर लेगा। ठीक, ये बात ज़रूर ध्यान रखिएगा।
ठीक, अब बात करते हैं कि इसी हिसाब से कुछ इनके बात में बात कर लें, यानी हम थोड़ा सा ग्राफिकल समझ लें इसको। तो हमने क्या कहा था कि रासायनिक अभिक्रिया में परिवर्तन लाता है। परिवर्तन अगर हम कहें कि ये मान लीजिए एक ऊर्जा या एनर्जी है, कितना लगने वाला है कि अभिक्रिया में कितनी एनर्जी लगती है, और प्रोग्रेस ऑफ रिएक्शन अगर हम कहें या अभिक्रिया का मतलब एक तरह से प्रभाव कहें, तो बिना मान लीजिए हमने जब किया कोई भी अभिक्रिया का, तो हालात क्या रहे, कुछ यहाँ से शुरू होगा, गलती हो गई था, ठीक। अभिक्रिया क्या है कि इस लेवल पर यहाँ पे आके अभिक्रिया का कार्यक्रम आगे बढ़ रहा है, लेकिन जैसे ही हमने catalyst डाला वही अभिक्रिया देख रहे हैं, एक ये लेवल था, अभिक्रिया की ये जो है ये catalyst जब डाला हमने तो अभिक्रिया के समय में देख रहे पीक जो पहुँच रहा है वो काफ़ी टाइम ले रहा है, तब जाके कहीं रिएक्शन हो रही है। लेकिन जैसे ही हम catalyst डाल रहे हैं यही पीक नीचे आ जा रहा है, और डिफरेंस ये डेल्टा ई जो है ये एक्टिवेशन एनर्जी का डिफरेंस है, मतलब एक्टिव होने में अभिक्रिया को शुरुआत होने में कितनी एनर्जी लगी उन्हीं के बीच में यह डिफरेंसेस या विभिन्नता ले आता है, इसी को हम लोग catalyst कहते हैं। ठीक, तो अगर हम प्रकार के बारे में बात करें तो सामान्यतः जो हम लोग भौतिक रूप से देखना चाहेंगे तो दो तरीके से होते हैं। पहला है होमोजीनस, होमोजीनस catalyst और दूसरा है हेट्रोजीनस, यानी एक हो गया समांगी और विषमांगी उत्प्रेरक। ठीक, समांगी उत्प्रेरक मतलब यानी जो आपका अभिकर्मक है दैट मीन रिएक्टेंट है, और जो आपका catalyst है वो दोनों सेम फेज़ के होने चाहिए। मान लीजिए ये अगर सॉलिड है तो ये भी सॉलिड रहे, ये गैस है तो ये भी गैस रहे, और जनरली प्रोडक्ट भी उसका उसी ही फेज़ का बनता है। तो यानी हम कहें कि अभिकर्मक और उत्प्रेरक अगर समा स, एक ही अवस्था में है तो इनको कहते हैं हम लोग होमोजीनस catalyst या समांगी उत्प्रेरक। इसी तरह विषमांगी उत्प्रेरक में अगर हम बात करें तो जाहिर सी बात वही है, इसका उल्टा हो जाएगा वाइसी वर्सा। ठीक, कि <coughs> ये क्या है, इनमें अलग अलग रहेंगे। हो सकता है कि ये आपका आ, एक गैस, मतलब मान लीजिए रिएक्टेंट गैस है तो आपका catalyst जो हो जाए वो सॉलिड हो जाए, catalyst सॉलिड हो जाए। ठीक, तो ये बातें हो जाएंगी। ठीक है, अब एग्जाम्पल अगर हम लोग इसके बारे में जैसे बात कर लें तो जाहिर सी बात है कि अगर मान लीजिए सल्फर ट्राइऑक्साइड आपको बनाना है तो सल्फर डाइऑक्साइड हुआ, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके सल्फर डाई सल्फर ट्राइऑक्साइड बना रहा है। इसमें आप कोई भी नाइट्रोजन ऑक्साइड यूज़ कर लीजिए, ये भी गैस, ये भी गैस, और देखिए नाइट्रोजन ऑक्साइड भी गैस, प्रोडक्ट भी आपका गैसियस ही मिलेगा। देख रहे हैं सामान्य अवस्था में। यही अगर आपको बनाना है, सल्फर ट्राइऑक्साइड ही बनाना है, और ठीक इसमें अगर आपने प्लैटिनम यूज़ कर लिया तो देख रहे हैं ये सॉलिड है, ये गैस, यानी गैस, यानी गैस। तो यानी कहा जाए देखिए अभिकर्मक और आपका उत्प्रेरक दोनों अलग हो गए, तो इसी को हम लोग विषमांगी उत्प्रेरक कह देते हैं। ठीक, इसी तरीके से अभिक्रिया को प्रेरित करने की बात हमने कही थी, बिना इस्तेमाल हुए अभिक्रिया की प्रेरित करने की बात कहें तो उसके प्रेरित करने के हिसाब से दो तरीके से हो सकते हैं, या तो एक हो सकता है पॉजिटिव और दूसरा हो सकता है निगेटिव। ठीक, यानी एक हो गया आपका धनात्मक अभिक्रिया, धनात्मक उत्प्रेरक, और दूसरी आपकी हो गई ऋणात्मक उत्प्रेरक। ठीक, मतलब सीधा है कि धनात्मक उत्प्रेरक में वो होंगे जो अभिक्रिया के दर में तेजी लाएँगे। ठीक है, सीधी सीधी बात है, अभिक्रिया के दर में समय यानी समय घटाकर तेजी लाना, इस तरीके, यानी जो चीज़ इनिशिएट होने के लिए बात होती है, एक शुरुआत होने के लिए एक समय लेती है, उस समय को ये बहुत ही तेज़ी से घटा देते हैं। ऑब्वियसली अगर कोई मान लीजिए एक सामान्य इंसान पाँच मिनट में एक किलोमीटर चल रहा है और उसे कहना है कि जल्दी पहुंचो, वो कह रहा नहीं पहुंचेंगे, और पीछे कुत्ता अगर पड़ जाए उसके तो वो भाग के ही दो तीन मिनट में ही वो किलोमीटर को पूरा कर सकता है। तो मतलब बस वही है कि वो कुत्ता जो है उत्प्रेरक की तरह रहा, इनके काम को उसने पूरा करा दिया। तो इसी तरह अभिक्रिया में रहा, पॉजिटिव का रहा कि ये क्या करे, समय घटा के वो उत्प्रेरक के काम को बढ़ा दिए। ठीक, तेज़ी से काम हो गया और अभिक्रिया हमें प्रोडक्ट अच्छे से मिल गया। निगेटिव क्या है, ये स्लो डाउन कर देते हैं। क्या करेंगे ये, ये रिएक्शन को स्लो डाउन कर देते हैं। ये जैसे ही आप इस्तेमाल करेंगे होगा क्या कि मान लीजिए जो हम अभी बात है पाँच मिनट में हो रहा था, वो पता चलेगा सात मिनट, पाँच, पा, पा, पाँच मिनट से ऊपर ही। ठीक, स्लो डाउन करना। उदाहरण के रूप में इसमें हम लोग जैसे अगर हम लोग एग्जाम्पल में ले लें तो हम बात किया हैबर्स प्रोसेस, अगर आप आती है अमोनिया बनने की प्रक्रिया में हैबर्स प्रोसेस आता है तो उसमें एक अनुपात तीन के बीच में हाइड्रोजन और नाइट्रोजन लेते हैं और बनता है अमोनिया। इसमें अगर आप आयरन, ठीक ठीक है, या इसके ऑक्साइड को अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो अमोनिया बनने की प्रक्रिया जो है वो तेज़ी से होती है। वहीं ऋणात्मक की अगर हम बात करें तो डीकम्पोजिशन रिएक्शन में अगर मान लीजिए इसे टूटना है, टूटेगा एच टू ओ टू किसमें, ऑक्सीजन और पानी में। ठीक, ऑक्सीजन और पानी में। यहाँ पे हालात क्या होते हैं, अगर हमने इसमें ग्लिसरीन यूज़ कर दिया तो यह प्रक्रिया जो ऑक्सीजन और वाटर में टूटनी थी वो बहुत ही स्लो हो जाएगी, यानी ये काफ़ी समय लेगा ऑक्सीजन और एच टू ओ में टूटने के लिए, पानी में टूटने के लिए। तो मतलब इनका क्या कहें कि अगर इनके ग्राफ को हम समझना चाहें तो ये एक सामान्य अभिक्रिया का रहा। जब हम निगेटिव catalyst अगर हम डालेंगे तो होगा क्या, ये देख रहे हैं समय कुछ ज़्यादा ही बढ़ा देता है, ठीक। एनर्जी की अगर हम बात करें यहाँ पे, एनर्जी और प्रोग्रेस, तो यहाँ पे हम लोग समय, तो धनात्मक क्या हुए कि जो अभिक्रिया के दर में तेज़ी ले आते हैं, ऐसे catalyst जो अभिक्रिया के दर में तेज़ी ले आते हैं उन्हें हम कहते हैं कि धनात्मक उत्प्रेरक। ऐसे उत्प्रेरक जो अभिक्रिया के दर को बहुत ही कम कर दें, बहुत ही स्लो कर दें, उनको कहते हैं हम लोग ऋणात्मक उत्प्रेरक। दोनों में जाना कि अमोनिया के प्रोसेस में, हैबर्स प्रोसेस में हमने आयरन को जब यूज़ किया तो वो अमोनिया में तेज़ी से बदला, और जब हमने वो हाइड्रोजन परऑक्साइड को डिकम्पोज करने के लिए काम किया तो देखा हमने कि ग्लिसरीन जब यूज़ किया तो वह स्लो हो गया। अच्छा, ये हाइड्रोजन परऑक्साइड, हाइड्रोजन परऑक्साइड को डिसइनफेक्टेंट के रूप में कैसे उपयोग करते हैं, ये आपका होमवर्क है, ज़रा पता करिएगा, ठीक। चलिए अब ये आ जाते हैं नेक्स्ट। अगर हम लोग अगर थोड़ा सा समझना चाहें, ठीक, तो यानी हम लोगों ने जाना क्या कि होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस के बारे में जान गए, ठीक। उसके बाद हम लोगों ने इनके बारे में जाना, उसके बाद हमने जाना पॉजिटिव catalyst और निगेटिव catalyst. catalyst के बारे में भी जाना कि हमने कुछ प्रेरक वह होते हैं जो अपक्रिया के दर को तेज करते हैं, तो यहाँ भी अपक्रिया के दर में परिवर्तन लाते हैं, तेजी ना कह के अपक्रिया के दर में परिवर्तन लाते हैं बिना इस्तेमाल हुए। बिना इस्तेमाल मतलब अगर अपक्रिया प्रोडक्ट बन जाए अपक्रिया में तो ऐसा ना हो कि वो खो जाए, ठीक, मतलब उसी में इस्तेमाल होके कहीं ना कहीं एसिमिलेट हो जाए या जुड़ जाए, ठीक है। इसी तरीके से हम लोग बहुत ही अगर उदाहरण के रूप में अच्छा एग्जाम्पल देखना चाहें तो बायोलॉजिकली तो हम लोग एंजाइम के बारे में बात करते हैं। इनको क्या कहा जाता है, जैव उत्प्रेरक या बायो catalyst. बायो catalyst इनको कहते हैं बायो catalyst. ये क्या काम करते हैं, ये आपके जितने भी जैविक प्रक्रियाएँ हैं, बायोलॉजिकल रिएक्शन हैं, उनको इन्हांस करने का काम करेंगे। बहुत ही अच्छा उदाहरण है हमारा पाचन या डाइजेशन। डाइजेशन में बहुत से ऐसे एंजाइम हैं जो कि क्या काम करते हैं, आपके खाने को पचाने का काम करते हैं। ऑब्वियसली हम लोग बहुत ही कोर्स फूड लेते हैं और उसका यूज़ करने का जो हमारा जो शरीर है उसको यूज़ करने के लिए बहुत ही उसके इकाई में, उसके इकाई लेवल पे उपयोग करने का काम करती है।
तो जाहिर सी बात उनको तोड़ना हमें है, एक पर्टिकुलर समय में तोड़ना है, वरना बहुत दिन तक रखे रहने से तरीके से वह हमारे लिए फ़ायदेमंद नहीं रह जाएगा। तो जाहिर सी बात है जो चीज़ समय लगता है, जब देखिए रिएक्शन करने के दो तीन तरीके हैं, या तो आप बहुत ही हीट बढ़ा दीजिए, बहुत ही प्रेशर बढ़ा दीजिए, ठीक, इस तरीके से कर दीजिए, तो वो कर सकते नहीं शरीर में, इतना ज़्यादा हीट बढ़ा दें पता चला तो उसमें हमारे टिश्यूज़ बर्बाद हो जाएंगे, प्रेशर बढ़ाने पे हम खुद ही अफेक्टेड होंगे। तो एक बहुत ही अच्छा है जो इन सभी क्रियाओं को दूर रख के हम क्या कर सकते हैं, उत्प्रेरक ले लें। वो क्या करें, बिना ये सब हरकत किए हुए आपकी चीज़ों को आपके उपयोग में ले आ सकते हैं। जैसे एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है कि अगर हम लोग स्टार्च ही खाते हैं, ठीक, तो स्टार्च खाने में उसका डाइजेशन अगर हम कहें तो माल्टोज, अगर हम सॉरी डायस्टेज ले लें तो डायस्टेज के थ्रू हम उसको माल्टोज में परिवर्तित कर देते हैं, ठीक। अगर हम लोग जाहिर सी बात है कि अगर सुक्रोज़ ले लेते हैं, बहुत अच्छा एग्जांपल है ये, अच्छा रहेगा, C twelve S twenty two O ठीक, यानी सुक्रोज़ को जब हम जैसे चीनी, चीनी को जब हम लोग खाते हैं तो सुक्रेज एंजाइम अगर हम कहें वो क्या काम करेगा, इसको फ्रक्टोज और ग्लूकोज में तोड़ देगा। तो फ्रक्टोज और ग्लूकोज में तोड़ देगा, ग्लूकोज आपके लिए यूज़ में है, किसे, ग्लाइकोलिसिस प्लस क्रेब्स साइकिल के माध्यम से आप क्या करोगे, एटीपी प्राप्त कर लोगे ना, आपको काम एटीपी प्राप्त कर लिया आपने, उसके काम में ले, आपका शरीर आपको ऊर्जा के रूप में ले आया। तो इसी तरीके से अगर हम कहें कि माल्टोज है तो माल्टेज यूज़ हो जाएगा। मतलब अक्सर याद रखिए बायोलॉजिकल फॉर्म में अगर एंजाइम होंगे तो आखिरी में एज लगा रहता है, तो ये समझ लीजिए वह एंजाइम है उस पर्टिकुलर का, सुक्रोज का सुक्रेज, माल्टेज, ठीक, गैलेक्ट, ठीक है, इस तरीके से जैसे अभी हम लोगों ने बोल किया कि स्टार्च है तो डायस्टेज, ठीक, तो इस तरीके की बातें होती हैं। तो एंजाइम क्या है, वो भी एक तरह से जैव उत्प्रेरक है जो हमारे जैविक प्रक्रिया में क्या काम करता है, किसी भी अभिक्रिया को दर को, चाहे वो बनना हो चाहे वो टूटना हो, उनमें वो क्या करता है, तेज़ी ले आता है, जिसकी वजह से वह जो अभिक्रिया है वो ठीक तरीके से हो जाती है। यानी ओवरऑल हम लोगों ने आज उत्प्रेरक के बारे में, होमोजीनस हेट्रोजीनस के बारे में जाना, उत्प्रेरक की परिभाषा जानी, पॉजिटिव निगेटिव उत्प्रेरक कैसे होते हैं वो है। थोड़ा सा हम लोगों ने समय का अभाव है तो बायोलॉजी जैव उत्प्रेरक के या एंजाइम के बारे में थोड़ा सा जाना, ठीक। होमवर्क ये है कि आप थोड़ा सा एंजाइम के बारे में अध्ययन करें, थोड़ा सा पढ़ाई करें और डिफरेंट examples याद ज़रूर कर लें, ठीक है, क्योंकि ये कोर्स में पूछे जाते हैं, ठीक है, एग्ज़ाम पर्पस के लिए, ठीक, ओके। समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।